नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज का जो हमारा लेक्चर है यह है rajbhasha hindi का क्रमिक विकास। मतलब जब से हिंदी राजभाषा बनी है उसमें अभी तक किस प्रकार से क्रमिक विकास हुआ है उसको हम तिथिवार देखेंगे, दिनांक के हिसाब से देखेंगे, क्योंकि अधिकांश परीक्षा में चाहे वह चाहे वह असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी की परीक्षा हो या फिर ugc net की परीक्षा हो या फिर अन्य विभिन्न प्रकार की जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनमें यह जो विभिन्न तिथियां हैं, जो विभिन्न तारीख हैं, वे सभी पूछी जाती हैं। तो उन्नीस सौ उनचास जब हिंदी संघ की राजभाषा बनी थी तब से लेकर दो हज़ार चौबीस तक किस प्रकार इसका क्रमिक विकास हुआ है, कितने अखिल राजभाषा सम्मेलन आयोजित हुए हैं और कितने प्रकार के IT tools हैं, इन पर मैं चर्चा करूंगा। इसमें मैंने सिर्फ अखिल भारतीय, इसमें मैंने अंतर्राष्ट्रीय जो हिंदी सम्मेलन होता है उसको छोड़ दिया है, बाकी सभी चीज़ों को यहाँ पर समाहित कर लिया है, उस पर हमारे लेक्चर बाद में आएंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि राजभाषा क्या होती है। जो prayojanmulak hindi के अंतर्गत आपने राजभाषा के विषय में पढ़ा होगा। राजभाषा से तात्पर्य है सरकारी कामकाज की भाषा, और सरकारी कामकाज की भाषा आम बोलचाल की भाषा से भिन्न होती है क्योंकि उसमें पारिभाषिक शब्दावली का प्रयोग किया जाता है, जिसे आप टेक्निकल टर्मिनोलॉजी कहते हैं। और पारिभाषिक शब्दों के निर्माण का दायित्व वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग को सौंपा गया है। तो राजभाषा से तात्पर्य है सरकारी कामकाज की भाषा जो आम बोलचाल की भाषा से भिन्न होती है और जिसमें पारिभाषिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। राजभाषा भी दो प्रकार की होती है, एक तो संघ की राजभाषा अर्थात केंद्र सरकार की राजभाषा। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी और अंकों के रूप में भारतीय अंकों के अंतर्राष्ट्रीय रूप का प्रयोग किया जाएगा। ये जो न्यूमरल्स, जो नंबर आप देख रहे हैं मेरी स्क्रीन पर, ये सभी भारतीय अंक का अंतर्राष्ट्रीय रूप है। इसे हम इंडो अरेबिक न्यूमरल्स कहते हैं। लेकिन राज्यों की अपनी राजभाषाएं होती है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ पैंतालीस आर्टिकल थ्री फोर फाइव के अनुसार राज्यों की अपनी राजभाषाएं होंगी। जैसे पश्चिम बंगाल है तो बांग्ला राजभाषा होगी, तमिलनाडु है तो तमिल राजभाषा होगी। तो उनकी एक या एक से अधिक राजभाषाएं हो सकती हैं। तो आज का हमारा आज के हमारा जो विषय है वह मुख्य रूप से केंद्र सरकार की राजभाषा पर आधारित है, जिसकी राजभाषा हिंदी है।
चलिए शुरू करते हैं। उन्नीस सौ उनचास से लेकर 2024 तक rajbhasha hindi का क्रमिक विकास किस प्रकार से हुआ, आइए हम देखते हैं। सबसे पहले सभी चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो आप बहुत ही ध्यान से देखिए। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया, अर्थात हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया। इसीलिए 14 सितंबर का दिन हम हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। ये पहला इंपॉर्टेंट तथ्य हो गया। दूसरा, 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ और उसमें कई भाषाई प्रावधान लागू हुए, जिनमें एक है अनुच्छेद 120। इसमें यह है कि संसद की राजभाषा क्या होगी, लोकसभा और राज्यसभा की राजभाषा क्या होगी। अनुच्छेद 210, इसमें यह उल्लेख किया गया है कि जो राज्यों की जो विधानमंडल और विधान परिषद है, है ना, विधान परिषद और विधानसभा, इनकी राजभाषा क्या होगी। अनुच्छेद 343, इसके तीन भाग हैं, 343 1, 2 और 3, और अनुच्छेद 343 से लेकर अनुच्छेद 351 तक, आर्टिकल 351, आर्टिकल 343 से आर्टिकल 351 तक राजभाषा के संबंध में विभिन्न अनुच्छेद शामिल किए गए हैं। इस पर आप मेरी राजभाषा के ऊपर जो मेरा जो लेक्चर है उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ बावन तत्कालीन शिक्षा मंत्रालय के तहत हिंदी शिक्षण योजना का प्रारंभ चालू किया गया। हिंदी शिक्षण योजना के अंतर्गत जो केंद्र सरकार के अधिकारी और कर्मचारी हैं उनको प्रबोध, प्रवीण, प्राज्ञ, पारंगत इत्यादि शिक्षण इत्यादि का प्रशिक्षण दिया जाता है। उन्नीस सौ बावन से यह शुरू हुआ था। जुलाई उन्नीस सौ बावन में हिंदी शिक्षण योजना के अंतर्गत प्रशिक्षण प्रारंभ हो गया। उन्नीस सौ पचपन में यह गृह मंत्रालय को सौंप दिया गया। यह सभी चीजें महत्वपूर्ण हैं, परीक्षा में आ सकती है। ये देखिए, हिंदी दिवस मनाने का निर्णय कब से लिया गया? उन्नीस सौ तिरपन से। उन्नीस सौ तिरपन से चौदह सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया, क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया था संविधान सभा के द्वारा। इसके बाद 7 जून 1955 को प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया। बीजी खेर की अध्यक्षता में राजभाषा आयोग का गठन किया गया। बीजी खेर का पूरा नाम है बाल गंगाधर खेर, ये तिलक नहीं है, खेर है, बाल गंगाधर खेर। और संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक के अंतर्गत यह निर्णय लिया गया कि एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा। राजभाषा आयोग का गठन इसलिए किया गया कि केंद्र सरकार के कार्यालयों में किस प्रकार हिंदी का अधिक से अधिक प्रयोग किया जाना है और कैसे केंद्र सरकार के द्वारा हिंदी का प्रचार प्रसार किया जाना है। खेर आयोग का गठन किया गया था राष्ट्रपति महोदय का सिफारिश करने के लिए।
31 जुलाई 1956 को, ये सभी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण तथ्य हैं। 31 जुलाई 1956 को खेर आयोग ने अपना प्रतिवेदन राष्ट्रपति को प्रस्तुत किया। प्रतिवेदन मतलब रिपोर्ट। सितंबर उन्नीस में खेर आयोग की सिफारिशों पर विचार करने के लिए, मतलब खेर आयोग ने जो भी रिकमेंडेशन दिया था हिंदी के प्रयोग के विषय में, इन पर विचार करने के लिए, है ना, इसका विश्लेषण करने के लिए, इस पर विचार करने के लिए एक संसदीय समिति का गठन किया गया था। और इस संसदीय समिति के जो अध्यक्ष थे वे कौन थे? पंडित गोविंद वल्लभ पंत। तो ये पंत समिति भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ सत्तावन में इसका गठ, इस समिति का गठन हुआ था। इसे पंत समिति भी कहा जाता है। 8 फरवरी उन्नीस सौ उनसठ, ये सब आपको डेट याद रखने हैं। 8 फरवरी उन्नीस सौ उनसठ संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक के अंतर्गत संसदीय समिति द्वारा राष्ट्रपति को अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया गया। और इस प्रतिवेदन में यह कहा गया, रिपोर्ट में यह कहा गया कि अंग्रेजी का प्रयोग सह राजभाषा के रूप में भारत में होना चाहिए अनिश्चित काल तक। तो यह है, इसीलिए फिर राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ बनाया गया था अंग्रेजी भाषा को सह राजभाषा के रूप में प्रयोग करने के लिए। तो सबसे पहले खेर आयोग का गठन हुआ और खेर आयोग ने जो सिफारिश दी इस पर विचार करने के लिए एक पंत समिति का गठन हुआ उन्नीस सौ उनसठ में। अब 27 अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को राष्ट्रपति महोदय के द्वारा एक आदेश जारी किया गया था। संसदीय समिति के प्रतिवेदन पर, पंत समिति के रिपोर्ट पर राष्ट्रपति जी का आदेश जारी हुआ था 1960 में। संसदीय समिति की रिपोर्ट पर राष्ट्रपति के आदेश जारी किए गए जिनमें हिंदी शब्दावलियों का निर्माण, जिसके लिए वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग का गठन किया गया है बाद में। संहिताओं मतलब मैनुअल वगैरह होते हैं, प्रोसीजर लिटरेचर होते हैं, कार्यविधिक साहित्य जो केंद्र सरकार के कार्यालयों में प्रयोग में लाए जाते हैं, इनका अनुवाद, कर्मचारियों को हिंदी का प्रशिक्षण, प्रबोध, प्रवीण, प्राज्ञ और टाइपिंग और स्टेनो की ट्रेनिंग के लिए, हिंदी का प्रचार, विधेयकों की भाषा, एक्ट की भाषा, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों की भाषा आदि मुद्दे शामिल हैं। तो इसमें सारी बातें शामिल हैं। और यह सहायक निदेशक राजभाषा के लिए, असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए जो परीक्षा होती है, जो ग्रुप ए पोस्ट होता है, यूपीएससी के द्वारा यह परीक्षा आयोजित की जाती है। इस दृष्टिकोण से भी यह मेरा लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक ही स्थान पर सारी बातें आपको संभवतः कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है, तो ध्यान से देखिए। 1960 में क्या हुआ था? हिंदी टंकण, हिंदी टंकण मतलब हिंदी टाइपिंग और हिंदी आशुलिपि मतलब हिंदी स्टेनो का प्रशिक्षण प्रारंभ हुआ था। यह प्रशिक्षण प्रारंभ हुआ था 1960 में और 1974 से उपक्रमों के लिए भी प्रशिक्षण अनिवार्य हो गया। सार्वजनिक क्षेत्र के जो उपक्रम होते हैं जैसे बीएसपी है, Bhilai steel plant, BHEL, SAIL, GAIL, NTPC इत्यादि को बोलते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम। इनके लिए भी ये सारा प्रशिक्षण अनिवार्य कर दिया गया। 1960 बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय हिंदी निदेशालय का गठन हुआ था। केंद्रीय हिंदी निदेशालय का गठन हुआ था 1960 में और 1960 में ही वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग का गठन किया गया। इसे कहा जाता है commission for scientific and technical terminology. इसका गठन हुआ था 1960 में। इनका काम होता है केंद्र सरकार के कार्यालयों में प्रयोग किए जाने के लिए शब्दों का निर्माण करना। और यह prayojanmulak hindi में आपने पढ़ा होगा कि पारिभाषिक शब्दावली क्या होता है, पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण के सिद्धांत क्या होते हैं। इसी सिद्धांत के आधार पर वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग के द्वारा शब्दों का निर्माण किया जाता है। इसके बाद 10 मई उन्नीस यह डेट बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि पहले हमारी राजभाषा हिंदी थी, लेकिन संविधान में यह व्यवस्था की गई थी कि 26 जनवरी 1950 तक केंद्र सरकार के कार्यालय में हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का प्रयोग किया जाता रहेगा। लेकिन उसके बाद भी यदि अंग्रेजी के प्रयोग को आगे बढ़ाना है तब इसके लिए एक विधेयक बनाया जाएगा, एक एक्ट बनाया जाएगा, तभी हम अंग्रेजी के प्रयोग को आगे जारी रख सकेंगे। तो पंत समिति ने सिफारिश दिया था कि अंग्रेजी का प्रयोग सह राजभाषा के रूप में जारी रहना चाहिए। तो इसके लिए एक कानून बनाने की आवश्यकता हुई कि अंग्रेजी का प्रयोग हम अनिश्चित काल तक भारत में करते रहें। तो इस प्रकार अंग्रेज आज हिंदी हमारी राजभाषा है, केंद्र सरकार की राजभाषा हिंदी है और अंग्रेजी का प्रयोग हम सह राजभाषा के रूप में करते हैं, को ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में करते हैं। इस प्रकार आज केंद्र सरकार के कार्यालयों में द्विभाषिकता की स्थिति है, बाइलिंगुअल वाला पोजीशन है यहाँ पर। जो धारा तीन तीन के जो दस्तावेज हैं, चौदह दस्तावेज, वे द्विभाषी रूप में अंग्रेजी और हिंदी दोनों में जारी किए जाते हैं। उस पर मैं चर्चा कर चुका हूं। 10 मई उन्नीस को संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस तीन के प्रावधान को ध्यान में रखते हुए राजभाषा अधिनियम बनाया गया। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस तीन में यह व्यवस्था की गई है कि यदि अंग्रेजी का प्रयोग अनिश्चित काल तक जारी रखना है, आगे भी जारी रखना है, तब एक राजभाषा अधिनियम बनाया जाना अपेक्षित होगा संसद के द्वारा। संसद को यह अधिकार दिया गया था, तो इसी के अधिकार पर, इसी के आधार पर यह एक राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ बनाया गया। इसके अनुसार हिंदी संघ की राजभाषा होगी, वह अंग्रेजी सह राजभाषा के रूप में प्रयोग में लाई जाती रहेगी। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। हिंदी हमारी राजभाषा है, अंग्रेजी हमारी सह राजभाषा है। किसके अनुसार? राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ के अनुसार, जो 10 मई उन्नीस सौ तिरसठ को लागू हुआ था। उन्नीस सौ सड़सठ बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय हिंदी समिति का गठन किया गया। केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में। यह समिति सरकार की राजभाषा नीति, यह पूरी बातें केंद्र सरकार की राजभाषा से संबंधित है, राज्यों की राजभाषा से आज के इस लेक्चर का कोई लेना देना नहीं है। यह समिति सरकार की राजभाषा नीति के संबंध में महत्वपूर्ण दिशा निर्देश देने वाली सर्वोच्च समिति है कि किस प्रकार हम rajbhasha hindi का अधिक से अधिक प्रयोग करेंगे। यह हाई पावर कमेटी या सर्वोच्च समिति है।
इस समिति में प्रधानमंत्री जी के अलावा नामित केंद्रीय मंत्री, कुछ राज्यों के मुख्यमंत्री, सांसद तथा हिंदी एवं अन्य भारतीय भाषाओं के विद्वान शामिल होते हैं, शामिल किए जाते हैं। अब उन्नीस सौ अड़सठ में संसद के दोनों सदनों द्वारा राजभाषा संकल्प पारित किया गया। राजभाषा संकल्प पारित हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में संसद के दोनों सदन, राज्यसभा और लोकसभा के द्वारा, जिसमें हिंदी के राजकीय प्रयोजनों, राजकीय प्रयोजनों मतलब ऑफिशियल वर्क हेतु उत्तरोत्तर प्रयोग के लिए अधिक गहन और व्यापक कार्यक्रम तैयार करने, प्रगति की समीक्षा करने के लिए वार्षिक मूल्यांकन रिपोर्ट तैयार करने, हिंदी के साथ साथ आठवीं अनुसूची की अन्य भाषाओं के समन्वित विकास के लिए कार्यक्रम तैयार करने, मतलब एक common programme, composite programme, combined programme, जो संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं उन सभी के विकास और प्रचार प्रसार का लक्ष्य किया गया है। त्रिभाषा सूत्र अपनाए जाने, त्रिभाषा सूत्र मतलब जैसे हिंदी और अंग्रेजी के साथ साथ एक अन्य भाषा की पढ़ाई, जैसे हिंदी अंग्रेजी के साथ संस्कृत, हिंदी अंग्रेजी के साथ बांग्ला या तमिल या कोई अन्य भाषा, ठीक है ना। त्रिभाषा सूत्र मतलब तीन भाषा, हिंदी और अंग्रेजी के साथ साथ एक अन्य भाषा की पढ़ाई। संघ सेवाओं के लिए भर्ती के समय हिंदी व अंग्रेजी में से किसी एक के ज्ञान की आवश्यकता अपेक्षित होने, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी जॉब हैं, यूपीएससी के द्वारा जितनी भी भर्तियां होती हैं उनमें हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी या फिर दोनों में से किसी एक भाषा का ज्ञान अपेक्षित है। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा उचित समय पर परीक्षा के लिए संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित सभी भाषाओं तथा अंग्रेजी को वैकल्पिक माध्यम के रूप में रखने की बात कही गई है। मतलब हिंदी और अंग्रेजी के साथ साथ संविधान की आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं हैं उनमें से किसी भाषा को विकल्प के, विकल्प के रूप में चयन किया जाए, इसकी व्यवस्था की गई। और यह संकल्प अठारह जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को भारत के राजपत्र में अधिसूचित हुआ, नोटिफाई हुआ। और एक मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो का गठन किया गया। एक मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो का गठन हुआ था। इसका काम क्या है? केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों, विभागों तथा कार्यालयों तथा उपक्रमों, उपक्रमों मतलब अंडरटेकिंग्स, बैंकों आदि के मैनुअलों, कोडों, प्रपत्रों तथा अन्य विधिक, विविध असांविधिक साहित्य, असांविधिक मतलब जो लीगल टाइप के पेपर्स नहीं है, जो लीगल लिटरेचर नहीं है, जो लीगल टाइप के नहीं है, इनके अनुवाद के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय के अंतर्गत भारत जो राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना एक मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को की गई। तब से केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो लगातार यह कार्य कर रहा है। मतलब जो लीगल टाइप का लिटरेचर नहीं है, जो सांविधिक जो साहित्य होता है ना, उसका काम विधायी विभाग के अंतर्गत जो अनुवाद है, अनुवाद खंड है, उनके द्वारा किया जाता है। विधिक खंड है विधायी विभाग, तो विधि मंत्रालय के अंतर्गत उसका कामकाज होता है। उपयुक्त सामग्री के साथ साथ केंद्र सरकार द्वारा गठित सरकारी आयोग, केंद्र सरकार के द्वारा एक सरकारी आयोग का गठन किया गया था, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग, पांचवां वेतन आयोग।
इसके बाद जैन आयोग आदि विभिन्न आयोगों की रिपोर्टों का अनुवाद कार्य भी ब्यूरो को सौंपा गया है। मतलब जो गैर सांविधिक साहित्य है इनके अनुवाद का काम इनके द्वारा किया जाता है। 1975 में राजभाषा विभाग की स्थापना की गई। जून 1975 में राजभाषा विभाग की स्थापना की गई, जो गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। इसके जो प्रमुख होते हैं माननीय गृह मंत्री भारत सरकार होते हैं और इनके जो प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी होते हैं वे सचिव होते हैं। ये आईएएस कैडर के ऑफिसर होते हैं, सचिव राजभाषा। इसके बाद 1976 में संसदीय राजभाषा समिति का गठन हुआ पहली बार 1976 में। राजभाषा अधिनियम उन्नीस की धारा चार एक, धारा मतलब होता है सेक्शन, अधिनियम मतलब होता है एक्ट, ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963 और धारा मतलब होता है सेक्शन। इसके चार एक के तहत वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में इसका गठन किया गया। यह एक उच्चाधिकार प्राप्त संसदीय समिति है। इसमें 20 सदस्य लोकसभा के होते हैं और 10 सदस्य राज्यसभा से होते हैं और इनका लोकसभा और राज्यसभा में निर्वाचन एकल संक्रमणी मत पद्धति के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के द्वारा होता है। यह बहुत ही हाई पावर कमेटी है जो तीन उप समितियों में विभाजित होती है। इनका काम होता है केंद्र सरकार के कार्यालयों में जाकर उनका राजभाषा निरीक्षण करना कि भारत सरकार के द्वारा जो नियम कानून बनाए हैं उनका समुचित अनुपालन सुनिश्चित किया जा रहा है कि नहीं। और राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ के आधार पर प्रत्येक वर्ष राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा एक वार्षिक कार्यक्रम जारी किया जाता है, जिसमें हिंदी के प्रयोग के लिए लक्ष्य निर्धारित किए जाते हैं कि केंद्र सरकार के कार्यालयों में कितना प्रतिशत काम हिंदी में किया जाना अपेक्षित है और यह टारगेट पूरा हुआ कि नहीं, यह लक्ष्य प्राप्त किया गया कि नहीं। इन समिति के निरीक्षण का दायित्व सौंपा गया है माननीय संसदीय राजभाषा समिति को। इसके बाद उन्नीस सौ छिहत्तर में एक राजभाषा नियम भी बनाया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर में राजभाषा नियम संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग नियम उन्नीस सौ छिहत्तर बनाया गया और बाद में अभी तक इसमें तीन बार संशोधन किया जा चुका है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ सतासी, दो हज़ार सात तथा दो हज़ार ग्यारह में इसमें संशोधन किए गए हैं। किसमें? राजभाषा नियम में। मेरा पिछला लेक्चर जरूर देखें, rajbhasha hindi के सांविधिक प्रावधान के बारे में मेरा जो लेक्चर है उसको जरूर देखें आप। उन्नीस सौ सतहत्तर श्री अटल बिहारी वाजपेयी तत्कालीन विदेश मंत्री, उन्नीस सौ सतहत्तर में विदेश मंत्री थे स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी। इनके, इन्होंने पहली बार संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा में हिंदी को संबोधित किया था। ये पहली बार कोई ऐसे विदेश मंत्री थे जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में जाकर हिंदी में भाषण दिया था। नौ सितंबर उन्नीस सौ इक्यासी को केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा संवर्ग का गठन किया गया, जिसको हम बोलते हैं central secretariat official language service C S O L S. S S C के द्वारा जो जूनियर ट्रांसलेटर का जो एग्जाम होता है उसके तहत इसमें भर्ती होती है जूनियर ट्रांसलेटर, और इसमें junior translation officer, senior translation officer, assistant director, deputy director, joint director और डायरेक्टर तक के पोस्ट होते हैं। ठीक है ना, सी एस ओ एल एस। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ।
C S O L S, central secretariat official language service. इसका कामकाज क्या क्या है? विभिन्न मंत्रालयों और विभागों और संबद्ध कार्यालयों में सृजित हिंदी पदों को एकीकृत संवर्ग में लाने के लिए, एक सिंगल कैडर बनाने के लिए, राजभाषा कैडर बनाने के लिए, और उनके जो पदाधिकारी हैं, उनके जो ऑफिसर्स हैं, उनकी समान सेवा शर्तें, सर्विस के टर्म्स एंड कंडीशंस, वेतनमान, पदोन्नति के अवसर उपलब्ध कराने के लिए केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा का गठन उन्नीस सौ इक्यासी में किया गया था और केंद्रीय हिंदी समिति द्वारा वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में लिए गए निर्णय के परिणाम स्वरूप किया गया था। केंद्रीय हिंदी समिति, जिसके अध्यक्ष होते हैं माननीय प्रधानमंत्री, इनके द्वारा निर्णय लिया गया था कि यह कैडर बनाया जाएगा। राजभाषा विभाग इस संवर्ग का नियंत्रण प्राधिकारी है। कंट्रोलिंग अथॉरिटी कौन है इनका? राजभाषा विभाग, गृह मंत्रालय, भारत सरकार। और इस समय इस संवर्ग में, इस कैडर में, राजभाषा कैडर में सी एस एल एस में एक हजार बीस स्वीकृत पद हैं। एक हजार बीस पद स्वीकृत किए गए हैं, जिनमें जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर से लेकर डायरेक्टर्स तक के पोस्ट शामिल हैं। इसके बाद उन्नीस सौ पचासी में केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान का गठन किया गया। केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान का उद्देश्य वही है कि हिंदी का प्रशिक्षण प्रदान करना केंद्र सरकार के अधिकारियों और कर्मचारियों को, जैसे प्रबोध, प्रवीण, प्राज्ञ, पारंगत और हिंदी टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग, हिंदी स्टेनो इत्यादि का ट्रेनिंग इनके द्वारा दिया जाता है। इसके बाद राजभाषा विभाग के अंतर्गत केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना दिनांक इकतीस अगस्त उन्नीस सौ पचासी को की गई। इसमें अधिकारियों को हिंदी भाषा और हिंदी टंकण और हिंदी आशुलिपि के पूर्णकालिक गहन प्रशिक्षण की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए की गई थी। लेकिन वर्तमान समय में अल्पकालीन प्रशिक्षण या फिर पत्राचार के माध्यम से द्वारा प्रशिक्षण, विभिन्न प्रकार का प्रशिक्षण इनके द्वारा दिया जाता है। बहुत ही बेहतरीन प्रशिक्षण इनके द्वारा प्रदान किया जाता है। उन्नीस सौ नब्बे में केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान द्वारा पत्राचार के माध्यम से हिंदी भाषा का प्रशिक्षण प्रारंभ किया गया। करेस्पॉन्डेंस कोर्स के द्वारा प्रशिक्षण देने की व्यवस्था शुरू हुई थी उन्नीस सौ नब्बे में। इसके बाद दो हज़ार पंद्रह में केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान द्वारा हिंदी भाषा का पारंगत प्रशिक्षण प्रारंभ किया गया। पारंगत भी एक कोर्स का नाम है। प्रबोध, प्रवीण, प्राज्ञ, पारंगत, इनके विभिन्न कोर्सेस हैं। पारंगत चालू हुआ था दो हज़ार पंद्रह में। दो हज़ार अठारह में बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर यह मुद्दा आया। यहाँ पर राजभाषा विभाग द्वारा अनुवाद टूल कंठस्थ वन पॉइंट जीरो का लोकार्पण किया गया। अनुवाद एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो अंग्रेजी से हिंदी और हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद कर देता है। तो अनुवाद टूल की व्यवस्था की गई थी वन पॉइंट जीरो राजभाषा विभाग द्वारा अनुवाद टूल, अनुवाद का एक सॉफ्टवेयर आप कह सकते हैं जिसे कहा जाता है कंठस्थ वन पॉइंट जीरो। इसके बाद जुलाई दो, अब आपसे यह सारे टूल्स पता होने चाहिए, आईटी टूल्स, राजभाषा से संबंधित कौन कौन से सूचना प्रौद्योगिकी के साधन और टूल्स हमारे पास उपलब्ध हैं। जुलाई दो हज़ार बीस में भारत की नई शिक्षा नीति लागू की गई और दो हज़ार बीस में मातृभाषाओं और हिंदी को विशेष महत्व देने की अनुशंसा की गई। ये अनुशंसा गलत यहाँ पर टाइप हो गया है, यहाँ पर ये ऐसे रहता है।
अनुशंसा, तो इसको आप ठीक कर लीजिएगा क्योंकि टाइपिंग करते करते यहाँ पर मिस्टेक हो गया। दोबारा से ठीक से लिख देता हूँ मैं, इसमें क्या है लिखने का मुझे अभ्यास नहीं है। अनुशंसा। तो ऐसे आप में इस टाइप की त्रुटियां होनी नहीं चाहिए जब भी आप लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो खासकर हिंदी में तो वर्तन, वर्तनीगत अशुद्धियों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता। हिंदी में क्या है, वर्तनी की बिल्कुल भी बिल्कुल भी अशुद्धियां नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सितंबर 2020 से 23 सितंबर 2020 को संसद ने मौजूदा उर्दू और अंग्रेजी के अलावा केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर में आधिकारिक भाषाओं की सूची में कश्मीरी, डोगरी और हिंदी को शामिल करने के लिए एक विधेयक पारित किया। ये जम्मू कश्मीर से संबंधित मामला है, है ना। जम्मू कश्मीर की जो आधिकारिक भाषा है, सरकारी कामकाज की भाषा है, उसमें कश्मीरी, डोगरी और हिंदी को शामिल करने के लिए विधेयक पारित किया गया। पहले उर्दू और अंग्रेजी था वहाँ। इसके बाद 14 सितंबर 2022 को राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय द्वारा अनुवाद कंठस्थ टूल 2.0 का लोकार्पण किया गया। पहला था 1.0, अनुवाद का सॉफ्टवेयर है कंठस्थ, ये 2018 में 1.0 आया था और इसका एडवांस वर्जन आ गया था 14 सितंबर 2022 को कंठस्थ 2.0, इसका लोकार्पण किया गया। जैसे किताब का विमोचन होता है, इसका होता है लोकार्पण, मतलब लोग इसको प्रयोग में लाएं। विमोचन और लोकार्पण में यही फर्क है। जैसे लोकार्पण मतलब लोग उसको प्रयोग में लाएंगे, विमोचन वगैरह किताबों का होता है, ठीक है ना। लोकार्पण और विमोचन दोनों अलग अलग चीजें हैं। किताब वगैरह का विमोचन होता है, किताब का विमोचन किया गया, और लोकार्पण किया गया मतलब लोगों को उपयोग करने के लिए सौंप दिया गया, सौंप दिया गया कि अब आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जैसे पुल वगैरह है, ब्रिज बनता है, या फिर एयरपोर्ट का लोकार्पण होता है, या फिर जो लोगों के उपयोग की जो चीजें होती हैं उनका लोकार्पण होता है, किताबों का विमोचन होता है। फरवरी 2023 राजभाषा विभाग द्वारा कंठस्थ 2.0 के मोबाइल ऐप का लोकार्पण किया गया, जो प्ले, गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। कंठस्थ 2.0 का मोबाइल ऐप भी आ चुका है फरवरी 2023 में। इसके बाद ये पहला अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन है। आजकल राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय के द्वारा प्रत्येक वर्ष राज, ये अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन आयोजित किया जाता है। तो पहला अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन किया गया था 13 से 14 नवंबर 2021 को वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। तो ये आपको ध्यान में रखना है। 14 सितंबर से 15 सितंबर 2022 को सूरत, गुजरात में हिंदी दिवस एवं द्वितीय अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजित किया गया। राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा यह आयोजन किया जाता है। तो दूसरा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन हुआ था सूरत, गुजरात में। और इसके बाद जो तीसरा है, तीसरा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन हुआ था 14 से 15 सितंबर 2023 को पुणे, महाराष्ट्र में।
चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मना लिया उन्होंने वहां पर, और चौदह और पंद्रह को अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन आयोजन किया गया, जिसमें हिंदी के जाने माने विद्वान, फिल्म स्टार, कवि वगैरह वहां पर उन्होंने वो शिरकत करते हैं, शामिल होते हैं। इसके बाद अभी हाल ही में चौदह से पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस को भारत मंडपम नई दिल्ली में हिंदी दिवस एवं चौथा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन किया गया, मतलब प्रगति मैदान में आयोजन किया गया। इसमें भी बड़े बड़े सेलिब्रिटीज आए हुए थे। हिंदी के प्रख्यात कवि डॉक्टर कुमार विश्वास और श्री अनुपम खेर जी महान फिल्म अभिनेता यहाँ पर आए थे। और पुणे सम्मेलन में श्री आशुतोष राणा जी आए थे फिल्म एक्टर, और ऐसे बड़े बड़े सेलिब्रिटीज वहाँ पर आते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन सम्मेलन होता है। और मैंने भी यहाँ पर पुणे महाराष्ट्र में और यहाँ पर जो अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ था उसमें मैं मैंने भी भाग लिया था। पुणे वाले में भी मैं गया था और ये दिल्ली में जो अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन हुआ था उसमें भी मैंने भाग लिया था। इसके बाद पिछले दस वर्षों के दौरान राजभाषा विभाग के विशिष्ट उपलब्धियां और पहल, मतलब क्या क्या डेवलपमेंट हुए, क्या क्या विकास हुए, राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय भारत सरकार की जो उपलब्धियां हैं, आइए देख लेते हैं। केंद्रीय हिंदी समिति की बैठक, केंद्रीय हिंदी समिति माननीय प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में केंद्रीय हिंदी समिति का गठन केंद्रीय मंत्रालयों और विभागों में समन्वय स्थापित करने के लिए, कोऑर्डिनेशन के लिए, समन्वय व्यापित करने के आशय से वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था और हिंदी के व्यापक स्तर पर प्रचार तथा प्रगामी प्रयोग के लिए किया गया था, मतलब हिंदी का प्रचार प्रसार करने के लिए और इसका प्रयोग को बढ़ाने के लिए। यह राजभाषा नीति के संबंध में महत्वपूर्ण दिशा निर्देश देने वाली सर्वोच्च समिति है। केंद्र सरकार को इनके द्वारा समय समय पर डायरेक्शन दिया जाता है और यह सर्वोच्च समिति है। समिति का कार्यकाल सामान्यतः तीन वर्ष का होता है। केंद्रीय हिंदी समिति का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है और इसकी बैठक वर्ष में एक बार किया जाना अपेक्षित होता है। वर्तमान समिति जो है इसका गठन नौ नवंबर दो हज़ार इक्कीस में किया गया था। समिति में प्रधानमंत्री जी के अतिरिक्त नौ माननीय केंद्रीय गृह मंत्री शामिल होते हैं, जिनमें माननीय गृह मंत्री भारत सरकार उपाध्यक्ष होते हैं और गृह मंत्रालय में राजभाषा विभाग के प्रभारी मंत्री सदस्य होते हैं। ठीक है ना। छह राज्यों के मुख्यमंत्री तथा चार संसद सदस्य, कुल मिलाकर इक्कीस सदस्य इसमें होते हैं। तो ये सारी बातें आपको याद कर लेनी है। अब तक इसकी इकतीस बैठकें हो चुकी हैं और बत्तीसवीं बैठक की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है। इकतीस बैठक अभी तक आयोजित की जा चुकी है और बत्तीसवीं बैठक होने वाली है और इसकी इकतीसवीं बैठक छह सितंबर दो हज़ार अठारह को हुई थी। और हिंदी सलाहकार समितियों के गठन में उनकी बैठकें पिछले वर्षों में अट्ठावन मंत्रालयों में हिंदी सलाहकार समितियों का गठन कराया गया है। मतलब जो मंत्रालय में हिंदी सलाहकार समिति होती है इसकी बैठक भी नियमित रूप से आयोजित की जाती है। इन समितियों की बैठकों में बैठकों से मंत्रालयों को राजभाषा कार्यान्वयन की गति तीव्र करने के लिए दिशा निर्देश मिलते हैं और इनमें वे राजभाषा कार्यान्वयन की समीक्षा भी करते हैं। ये अलग अलग बॉडीज है जिनके बारे में आपको जानना जरूरी है। अलग अलग समितियां हैं, अलग अलग आयोग हैं जिनके बारे में आपको जानकारी जरूरी है कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में इनके कामकाज के बारे में, इनके गठन के बारे में यह पूछा जाता है। इसलिए आज का जो मेरा लेक्चर है यह स्पेशल टाइप का लेक्चर है जो आपको और कहीं नहीं मिलेगा। इसलिए ये सभी बातें यदि आप पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं, तो चाहे यूपीएससी की असिस्टेंट डायरेक्टर की परीक्षा हो, चाहे ugc net jrf की परीक्षा हो, या फिर आप विभिन्न प्रकार की परीक्षाएं, असिस्टेंट प्रोफेसर इत्यादि की परीक्षाओं में आप शामिल होंगे। तो ये बिल्कुल प्रामाणिक जानकारी मैं आप लोगों को उपलब्ध करवा रहा हूँ। इसके बाद नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति क्या है? प्रत्येक देश के विभिन्न नगरों में 31 अगस्त 2024 तक करीब 534 नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति हैं। नगर राजभाषा मतलब जहां भी केंद्र सरकार के 10 से अधिक कार्यालय हैं वहां पर एक नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति होती है और हर छह महीने में वहां पर बैठक आयोजित होती है। और नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति भी दो प्रकार की होती है। एक होती है केंद्र सरकार के कार्यालयों की कार्यालयों की नगर राजभाषा समिति और दूसरी है बैंकों की नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति। तो इनकी हर छह महीने में बैठक होती है और जो केंद्र सरकार के कार्यालय या बैंक हैं इनके कामकाज की समीक्षा भी की जाती है। केंद्र सरकार के कार्यालयों में सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम भी शामिल होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो 534 का गठन हो चुका है। भारत के बाहर पांच देशों में भी नगर राजभाषा कार्यान्वयन समितियों का गठन किया गया है। बाहर विदेशों में भी है, मॉरिशस में, पोर्ट लुई में, दुबई, लंदन, फिजी एवं सिंगापुर में, जहां पर हिंदी भाषा पढ़ाई लिखा जाती है या उनका प्रयोग किया जाता है, या हमारे वहां पर दूतावास वगैरह स्थापित किए गए हैं। अनुवाद सॉफ्टवेयर कंठस्थ 2.0 के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। यह हमारा लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है अनुवाद के बारे में। स्मृति एवं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई पर आधारित है, मेमोरी बेस्ड है। इस पर आधारित अनुवाद सॉफ्टवेयर कंठस्थ को राजभाषा विभाग ने सी डैक पुणे की सहायता से विकसित किया गया है। सी डैक है जो पुणे में, यह भारत सरकार का ही एक उपक्रम है। तो राजभाषा विभाग ने इनकी सहायता से इसका विकास किया है। इसका लोकार्पण वर्ष 2018 में मॉरिशस में किया गया था। मॉरिशस में 2.0 का लोकार्पण किया गया। इस अनुवाद स्मृति प्रणाली की मुख्य विशेषता यह है कि यह लोकल और ग्लोबल टीएम की सहायता से किसी नई फाइल का अनुवाद करने में अनुवादक को सहायता प्रदान करती है। बहुत सारे अनुवादक उसमें अनुवाद करते हैं, अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, यह मेमोरी बेस्ड होता है, तो उस अनुवाद का प्रयोग बाद में दूसरे अनुवादक कर सकते हैं। कंठस्थ के उन्नत संस्करण 2.0 का विमोचन हिंदी दिवस के अवसर पर 14 सितंबर 2022 को माननीय गृह एवं सहकारिता मंत्री जी के कर कमलों से किया गया। तो दूसरा जो हिंदी दिवस हुआ था 14 सितंबर 2022 को, मतलब अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन, तो इसमें इसका विमोचन किया गया, लोकार्पण किया गया। इसका लोकार्पण ही कहना ज्यादा उचित है।
2019 के बाद राजभाषा विभाग की क्या उपलब्धियां रही हैं, आइए देखते हैं। 2019 के बाद हिंदी दिवस एवं अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन शुरू किया गया। हिंदी के समुचित विकास तथा राजभाषा नीति के अधिक प्रभावी कार्यान्वयन के लिए, इंप्लीमेंटेशन के लिए हिंदी दिवस एवं अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलनों के आयोजन की एक श्रृंखला शुरू की गई है, सीरीज शुरू की गई है। परंपरागत रूप से पहले हिंदी दिवस 14 सितंबर दिल्ली में आयोजित किया जाता रहा है, लेकिन अब अलग अलग जगह यह सम्मेलन आयोजित किया जाता है जहां पर हिंदी दिवस हम मनाते हैं। वर्ष 2012 से यह परंपरा शुरू की गई। वर्ष 2022 से हिंदी दिवस मतलब 14 सितंबर और अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलनों का संयुक्त आयोजन देश के विभिन्न स्थानों में किया जाता है। मतलब दो दिवसीय सम्मेलन होता है 14 और 15 सितंबर को। पहला अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन हुआ था वर्ष 2021 में माननीय गृह मंत्री जी के मार्गदर्शन में, निर्देशन में, और यह पहला अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 13 और 14 नवंबर 2021 को हुआ था। पहले तो नवंबर में हुआ था वाराणसी उत्तर प्रदेश में, जिसमें देश भर से ढाई हजार से ज्यादा हिंदी प्रेमियों और हिंदी सेवियों ने भाग लिया। विभिन्न विषयों पर आयोजित सत्र में rajbhasha hindi के विकास, राजभाषा मतलब होता है ऑफिशियल लैंग्वेज, के विकास एवं प्रचार प्रचार संबंधी संभावनाओं पर विचार विमर्श किया गया। दूसरा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन, ये जगह स्थान ये सब आपको याद रखना है। माननीय गृह मंत्री जी की अध्यक्ष, अध्यक्षता में पहली बार हिंदी दिवस मतलब 14 सितंबर तथा द्वितीय अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का संयुक्त आयोजन 14 और 15 सितंबर 2022 को गुजरात राज्य के सूरत शहर के पंडित दीनदयाल उपाध्याय इंडोर स्टेडियम में किया गया। और इस सम्मेलन में पूरे देश से केंद्र सरकार के 10,000 से अधिक अधिकारियों और कर्मचारियों तथा हिंदी प्रेमियों और हिंदी सेवियों ने भाग लिया था। तीसरा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन, इस राजभाषा सम्मेलन में मैंने भी शिरकत की थी, मैंने भी भाग लिया था। यह 14 और 15 सितंबर 2023 को हिंदी दिवस तथा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का संयुक्त आयोजन श्री छत्रपति स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बालेवाड़ी पुणे महाराष्ट्र में किया गया और इस सम्मेलन में भी साढ़े आठ हजार से अधिक हिंदी प्रेमी उपस्थित हुए। और इन सभी अवसरों पर राजभाषा कीर्ति पुरस्कार, राजभाषा गौरव पुरस्कार के विजेताओं को पुरस्कृत किया गया। इसमें जो महान फिल्म अभिनेता श्री आशुतोष राणा और हिंदी के विद्वान भी हुए, उन्होंने इसमें भाग लिया था और इनका लेक्चर सुनने का मौका मिला था। इसके बाद चौथा अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन हिंदी दिवस तथा चतुर्थ अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का संयुक्त आयोजन 14 और 15 सितंबर को भारत मंडपम नई दिल्ली में किया गया। और इसमें भारत के बहुत ही प्रसिद्ध कवि डॉक्टर कुमार विश्वास और प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता श्री अनुपम खेर जी ने भी शिरकत की थी और उनको सुनने का मौका भी मुझे मिला था। तो ये बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर आयोजन रहा।
ये मतलब प्रगति मैदान नई दिल्ली में। इसके बाद केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा संवर्ग सम्मेलन, सी एस एल एस कैडर के जो ऑफिसर हैं उनके लिए भी एक तकनीकी सम्मेलन आयोजित किया गया था। राजभाषा विभाग द्वारा इस दौरान एक नई पहल करते हुए पहली बार केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा संवर्ग central secretariat official language services के कैडर के जो ऑफिसर हैं उनके लिए तकनीकी सम्मेलन की शुरुआत की गई और 18 मई 2022 को यह पहला सम्मेलन हुआ था श्री अजय कुमार मिश्रा जी की अध्यक्षता में, जो माननीय गृह राज्य मंत्री थे उस समय। पहली बार बड़े पैमाने पर इस विशेष तकनीकी संगोष्ठी, जिसमें जितने भी अनुवाद से संबंधित सॉफ्टवेयर वगैरह टूल्स हैं, आईटी टूल्स हैं, इन पर चर्चा की गई और इसमें केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा के अधिकारियों ने बड़ी संख्या में भागीदारी की। विभाग द्वारा 6 जून 2023 को केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा संवर्ग के अधिकारियों हेतु अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर जनपथ नई दिल्ली में द्वितीय तकनीकी सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें केंद्र सरकार के राजभाषा कार्यान्वयन से जुड़े हुए लगभग 750 से अधिक अधिकारी कर्मचारियों ने भाग लिया। तो दो बार यह सम्मेलन हो चुका है, तकनीकी सम्मेलन। माननीय गृह राज्य मंत्री भारत सरकार उस समय जो श्री अजय कुमार मिश्रा जी थे, इनकी अध्यक्षता में इस सम्मेलन में हिंदी से जुड़े विभिन्न विषयों जैसे कंठस्थ, तिमाही प्रगति रिपोर्ट आदि पर विस्तृत प्रस्तुतियां दी गई और विचार विमर्श किया गया। इसके बाद हिंदी के प्रयोग संबंधी आदेशों का संकलन का नवीनतम संस्करण, जो राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय की वेबसाइट पर आप देख सकते हैं कि हिंदी के प्रयोग के लिए जो नियम कानून बनाए गए हैं, नियमावली बनाई गई है, इसका लेटेस्ट वर्जन का विमोचन किया गया। भारत सरकार के कार्यालयों के लिए जारी किए गए हिंदी के प्रयोग संबंधी आदेशों के संकलन के नवीनतम संस्करण जुलाई 2005 से लेकर दिसंबर 2021 तक जितने भी आदेश वगैरह हैं, डायरेक्शंस हैं, निर्देश हैं, इनको शामिल किया गया है इसमें, और इसका विमोचन माननीय गृह राज्य मंत्री जी के द्वारा किया गया और यह हुआ था 18 मई 2022 को नई दिल्ली में तकनीकी सम्मेलन के दौरान इस किताब का विमोचन किया गया। अब इसमें क्या क्या है? rajbhasha hindi के प्रयोग संबंधी नियम पुस्तक, नियमावली, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, है ना, तो ऑफिशियल लैंग्वेज के जो रूल्स हैं तो 31 जुलाई 2023 तक संशोधित है। 31 जुलाई 2023 तक इसको अपडेट कर लिया गया है। राजभाषा विभाग rajbhasha hindi के प्रयोग संबंधी नियम पुस्तक के नवीन संस्करण को तैयार किया गया और इसका भव्य लोकार्पण या विमोचन है तृतीय अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन में दिनांक 14 से 15 सितंबर 2023 को श्री छत्रपति शिवाजी क्रीड़ा संकुल बालेवाड़ी पुणे महाराष्ट्र में किया गया। तो विमोचन किताब का होता है, यहाँ पर जहाँ से मैंने नोट से लिया है वहाँ पर लोकार्पण लिख दिया गया था। लोकार्पण और विमोचन में मैं आपको अंतर बता चुका हूँ। तो यहाँ पर यह विमोचन इसका किया गया। और संसदीय राजभाषा समिति द्वारा अपने प्रतिवेदन के 10वें, 11वें और 12वें खंड को राष्ट्रपति महोदय को सौंपा गया है। वर्ष 2019 के बाद की अवधि में ही समिति ने अपने प्रतिवेदन के 10वें, 11वें और 12वें खंड को राष्ट्रपति महोदय को सौंपा। इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंप दिया है संसदीय समिति ने 2019 के बाद। मतलब ये लेटेस्ट डेवलपमेंट जो हुए हैं।
वर्ष 2022-23 से संशोधित राजभाषा गौरव पुरस्कार योजना। ये राजभाषा गौरव पुरस्कार योजना क्या है, इसमें संशोधन किया है 2022-23 में। देख लेते हैं। राजभाषा विभाग द्वारा वर्ष 2022-23 से संशोधित अमेंडेड राजभाषा गौरव पुरस्कार योजना लागू की गई। इस योजना के अंतर्गत अब भारत के नागरिकों को निम्नलिखित पुरस्कार दिए जाएंगे। राजभाषा के क्षेत्र में जो लेखनी लेखन वगैरह जिन्होंने किया है। पहला है हिंदी में ज्ञान विज्ञान संबंधी मौलिक पुस्तक लेखन हेतु राजभाषा गौरव पुरस्कार दिया जाता है। इस, इस विषय में दिया जाता है जो हिंदी में ज्ञान विज्ञान संबंधी पुस्तक लिखते हैं मौलिक। उसके बाद न्यायालयिक विज्ञान मतलब जो लीगल सर्विसेज से संबंधित हैं, पुलिस, अपराध शास्त्र अनुसंधान और पुलिस प्रशासन पर हिंदी में मौलिक पुस्तक लेखन हेतु राजभाषा गौरव पुरस्कार। मतलब क्रिमिनोलॉजी वगैरह जो होता है या फिर जो फोरेंसिक साइंस वगैरह, इन पर जो मौलिक पुस्तक लेखन होता है तो इनको पुरस्कार दिया जाता है, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित जो होते हैं। इसके बाद मौलिक होना चाहिए। भारत की संस्कृति, धर्म, कला, धरोहर आदि पर हिंदी में मौलिक पुस्तक लेखन हेतु राजभाषा गौरव पुरस्कार। इन क्षेत्रों में यह राजभाषा गौरव पुरस्कार प्रदान किया जाता है। विधि के क्षेत्र में हिंदी में मौलिक पुस्तक लेखन हेतु राजभाषा गौरव पुरस्कार। विधि के क्षेत्र में मतलब लीगल फील्ड में जो नियम कानून, जो लीगल जो विधि और कानून होते हैं उससे संबंधित क्षेत्र में राजभाषा गौरव पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इसके बाद कंठस्थ का ई ऑफिस के साथ एकीकरण किया गया है। कंठस्थ का जो अनुवाद सॉफ्टवेयर है इसको जोड़ दिया गया है ई ऑफिस से। केंद्र सरकार के कार्यालय, अधिकांश कार्यालयों में आजकल कामकाज ई ऑफिस के माध्यम से होता है। मतलब मैनुअल मोड में जो फाइलें मूव होती थी, जो लिखित में जो हार्ड कॉपी के रूप जो फाइलें मूव होती हैं, धीरे धीरे यह परंपरा खत्म हो रही है और सारा कामकाज ई ऑफिस के माध्यम से हो रहा है। मतलब सारा सिस्टम के माध्यम से हो रहा है, कोई मैनुअल फाइल मूव नहीं की जाती। तो कंठस्थ के साथ एकीकरण कर दिया गया है। मतलब अंग्रेजी में आप कुछ लिखेंगे तो हिंदी में उसका अनुवाद होकर आ जाएगा। हिंदी में अंग्रेजी में आप नोटिंग करें तो हिंदी में उसका अनुवाद हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं कंठस्थ का ई ऑफिस के साथ एकीकरण करना। हिंदी शब्द सिंधु एक ऑनलाइन यहाँ पर यह है शब्दकोश है जो भारत सरकार के द्वारा विकसित किया गया है। माननीय प्रधानमंत्री और माननीय गृह मंत्री जी की आकांक्षाओं को ध्यान में रखते हुए राजभाषा विभाग ने एक डिजिटल शब्दकोश का निर्माण किया गया है। डिजिटल शब्दकोश ऑनलाइन डिक्शनरी, इसमें स्वास्थ्य, तकनीकी, मीडिया विधि आदि जैसे विभिन्न क्षेत्रों के शब्दों को शामिल किया गया है। विभिन्न भारतीय भाषाओं के भी प्रचलित शब्दों को समाहित करते हुए हिंदी शब्द सिंधु नामक हिंदी से हिंदी बृहद शब्दकोश का निर्माण एक अनोखी पहल है। अब राजभाषा विभाग के वेबसाइट में आप IT tools के अंतर्गत जाकर देखेंगे तब यह आपको वहां पर मिल जाएगा। राजभाषा विभाग की वेबसाइट का पता है www.rajbhasha.gov.in। तो वहां पर आप जब जाएंगे तो यह हिंदी शब्द सिंधु आपको वहां पर दिखाई देगा और हिंदी से हिंदी मीनिंग आपको वहां पर मिल जाएगा। अब यह प्रमाणिक है क्योंकि भारत सरकार के द्वारा निर्मित है, तो उस वेबसाइट पर जरूर जाकर देखें www.rajbhasha.gov.in, या इसको ओपन करेंगे तो वहां पर IT tools दिखाई देगा, वहां पर आप क्लिक करेंगे तब आपको दिखाई देगा हिंदी शब्द सिंधु और वहां पर बहुत सारी आपके काम की चीजें वहां पर मिलेंगी।
ये जो किताब है ना 2005 तक जो अद्यतन किया गया है नियमावली, वह 2005 से 2000, अ, ये जुलाई 2023 तक वह आपको वहां पर मिल जाएगी। इस डिजिटल शब्दकोश से हिंदी के तकनीकी सशक्तिकरण का मार्ग प्रशस्त होगा। इसके पहले संस्करण का लोकार्पण, यह भी हाँ लोकार्पण है क्योंकि यह लोगों को दिया गया, गृह मंत्री जी ने सूरत के अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन के अवसर पर किया गया, किया था। और अब तक इसमें 4 लाख से भी ज्यादा शब्दों को समाहित किया जा चुका है। 4 लाख से भी अधिक शब्द इसमें शामिल हैं। जरूर आप इसको देखें, ये भारत सरकार का है तो पूरी तरह से प्रामाणिक है। यहाँ पर जो भी चीजें आपको मिलेंगी, इसमें बोलकर शब्द खोजने की क्षमता सहित कई आधुनिक फीचर भी उपलब्ध हैं। बोलकर भी आप वहां पर शब्द खोज सकते हैं। इसका निरंतर विकास किया जा, किया जा रहा है। राजभाषा विभाग की भावी योजनाएं एक नई पहल, एक नई पहल शुरू की गई है। इसको कहा जाता है भारतीय भाषा अनुभाग की स्थापना की गई है। भारतीय भाषा अनुभाग की स्थापना इस विभाग की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है, जिसके लिए गृह मंत्री जी ने सैद्धांतिक स्वीकृति 30 जुलाई 2023 को प्रदान की। एक भारतीय भाषा अनुभाग का गठन किया जाना है, कर लिया गया है। और इसमें क्या-क्या होगा? इस अनुभाग की स्थापना किए जाने का प्रयोजन एक ऐसा तंत्र विकसित करना है जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच पत्राचार राज्य की प्रथम आधिकारिक भाषा फर्स्ट ऑफिशियल लैंग्वेज में भी हो सके। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच जब पत्राचार हो तो राज्य की जो प्रथम आधिकारिक भाषा है, फर्स्ट ऑफिशियल लैंग्वेज है, उसमें केंद्र सरकार राज्य सरकारों के साथ पत्र व्यवहार कर सके, पत्राचार कर सके, करेस्पॉन्डेंस कर सके। इसके लिए इसका विकास किया गया है। और इसमें संविधान की 8वीं अनुसूची की 15 भारतीय भाषाओं में अनुवाद की सार्वभौमिक व्यवस्था विकसित किए जाने का प्रस्ताव किया गया है। तो ये भारतीय भाषा अनुभाग के द्वारा 15 भाषाओं में अनुवाद किया जा चुका, किया जाएगा। तो आज का जो लेक्चर है यह संक्षेप में मैं बताऊं तो किस विषय से संबंधित है। 1949 से लेकर 2024 तक राजभाषा के क्षेत्र में क्या क्रमिक विकास हुए हैं, कितने अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन हुए हैं, IT tools की कौन-कौन सी व्यवस्था, इस पर मैंने आज चर्चा की। और मैंने इस पर अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन को शामिल नहीं किया है, यह इसको ध्यान में रखिएगा। यह बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर है, इसमें सारी बातें प्रामाणिक हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछी जाती हैं, तो यहाँ से आप रेफरेंस ले सकते हैं और आपको मतलब सही उत्तर वहां पर आप टिक कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से मेरा यह बहुत ही मेहनत से तैयार किया गया लेक्चर आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि आज का मेरा लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा। और यह मैं हिंदी से हिंदी के ugc net वाला जो प्ले लिस्ट है उसमें मैं इसको डाल दूंगा और बाद में मैं पढ़ने के लिए भी यह लेक्चर अपनी वेबसाइट में उपलब्ध कराऊंगा। लेकिन पहले आप मेरे लेक्चर्स देखते रहें और कमेंट करते रहें। साथ ही यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।